हेलो एंड वेलकम टू जागरंड हाई टेक हारत के बजार में आज BMW मोटोराड ने अपनी रेस टेक मोटोसाइकल BMW S1000RR लांच कर दिया जो कि पहले से ज़्यादा पावरफुल और हल्की है कंपनी ने इस बाइक में क्या कुछ खास दिया है आएए जानते हैं इस वीडियो में लाइटर, फास्टर, मोर डाइनमिक और मोर एग्रेसिव यानि अब यह बाइक पुराने मॉडल के मुकाबले करीब 11 किलोग्राम हल्की है बाइक के दो लेवल, फ्रेंट सेक्शन में नई आर आर लाइट्स दी गई है जो एथलेटिक अपीरेंस देती है बाइक को एग्रेसिव लुक देने के लिए मोटर साइकल के सब फेस पर BMW का लोगो दिया गया है रियर में नमबर प्लेट होल्डर्स में प्लेट लाइटिंग, LED टर्न सिंगनल्स, टेल लाइट्स और ब्रेक लाइट्स दी गई है बाइक में 6.5 इंच का TFT डिस्प्ले दिया गया है जो मल्टी फंक्शनल इंस्टुमेंट पैनल के साथ आता है BMW S1000RR में कमपनी में Newly Developed Engine दिया है जो की 4 किलो हलका है यह एंचन 207 होट्स पावर जनरेट करता है नई BMW S1000RR में कमपनी ने टॉक कव बहता बनाने के लिए BMW Shift Camp Technology का इस्तमाल किया है ताकि इसके स्पीड रेंज और फ्यूल कंजप्शन लेवल्स में सुधार हो सके 9000RR में ABS Prod, Dynamic Traction Control and DTC Wheelie Function Standards दिये गए है इसके अलावा इसमें Optional Dynamic Damping Controls भी दिया गया है Bike Ride के लिए कमपनी ने इसमें 4 Modes यानी Rain, Road, Dynamic and Race Standard दिये है इसके अलावा Tracks और Motor Racing के लिए Bike में Riding Modes Prod भी दिया गया है Pro Modes का इस्तिमाल Race, Track पर Launch Control के लिए किया जाता है कीमत के लिहाज से ये जापानी लिटर क्लास मोट सैगल जैसे Honda CBR 1000RR, Yamaha YZF-R1, Suzuki GSX-R 1000R और Kawasa की निंजा ZX-10RR में अपने सेग्मेंट में काफी महंगी बाइक सावित हो रही है BMW Motorrad ने भारत में S1000RR को Completely Built Unit के तौर पर उतारा है BMW Motorrad ने 2019 BMW S1000RR को तीन वेरियंट में लॉंच किया है कंपनी ने इसमें Standard, Pro और Pro M Sport वेरियंट उतारे है इसमें इसकी शुरुवाति कीमत 18,50,000 रुपे से रखी है जो की 22,95,000 रुपे तक जाती है झाल